नमस्कार साथियों मेरी यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है साथियों जैसा कि आपको अउगत है निपुन भारत मिसन से संबंदित शिक्सकों के दिक्सा परसिक्षन चल रहे हैं परतेक सप्ता आपको तीन परसिक्षन पूरे करने होती है इस सप्ता आपको कोर्स नमबर 16, कोर्स नमबर 17 और कोर्स नमबर 18 का परसिक्षन पूरा करना है कोर्स नमबर 16 की आकलन की प्रशनोत्री की वीडियो में बना चुका हूँ अगर आपको वीडियो नहीं मिली है तो इस वीडियो के description box में course no.16 की आकलन की प्रशनुत्र की वीडियो आपको मिल जाएगी उस पे click करके पहले आप course no.16 को पूरा कर लिजे उसके बाद आज की इस वीडियो में हम course no.17 हमारा एक अलग तरह का course है जो course हमने अब तक सीखे course no.1 से लेकर 14 तक उन सब के question set इस course no.17 में दिये गए है उनकी आकलन की प्रशनुत्री हम इस वीडियो में लेंगे की course no.1 से 14 तक जो हमने course की है उनमें हमने क्या-क्या सीखा एक तरह से उसी का question set इसमें दिया गया है वीडियो को सुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative वीडियो आपको एक platform पर मिले तो उसके लिए मैंने informative वीडियो WhatsApp ग्रूप और informative वीडियो टेलिग्राम ग्रूप बनाए हुए है आप चाहें तो मेरे ग्रूप से जुड़ सकते हैं ग्रूप का लिंक आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रूप से जुड़ सकते हैं कोर्स नमबर 16, 17 और 18 के लिंक मैंने वीडियो के description box में डाल दिये हैं वहाँ पे आप क्लिक करके कोर्स 16 को start कर सकते हैं 17 को start कर सकते हैं जैसे आप कोर्स नमबर 17 के लिंक को क्लिक करेंगे तो इस तरह से कोर्स नमबर 17 आपका open होकर आ जाएगा अगर हो सकता है कि आपका देख सामें login ना हो तो वह आपसे login में मांग सकता है और अगर login हो रहा है तो वह आपके सामने join course का option आजाएगा आप join course के option पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आजाए course enrolled for the best successfully उसके बाद यह आपकी details share करने के लिए कहेगा आप चाहें तो share कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर i consent से आगे आपको tick लगाना होगा उसके बाद don't share और share कोई सा option आप दबा दीजिए अगर आप चाहते कि आपकी progress dashboard पे नज़र आए तो आप share पे option के लिए और नहीं चाहते तो don't share पे click कर दीजे मैं यहाँ पर don't share पे click कर देता हूँ तो यह आपका हो गया है course number उसके बाद start learning पे हमें click करना है देखे यह हमारे सामने आ गया है week 6 to 12 September week 6, 6 to week चल रहा है 12 से 17 September और इसमें हमें जो हमने अब तक सभी course में हमने किया तो उसके question हमारे सामने आएंगे हम इसमें click करते हैं देखे हमने इसमें क्लिक किया यह हमारा open हो रहा है यह हमारा open हो चुका है देखे इसमें हमारे पीछे की जितने भी course है एक से 14 तक उसी से संबंदित प्रशन होंगे देखे पहला प्रशन है बच्चों से बातचीत से पूर्व आवश्चक है अब जब आप class में जाते हैं बच्चों से बातचीत करते हैं तो उसके लिए क्या आवश्चक है कक्सा में सहज बातवर्ण का निर्मान कक्सा में कठोर अनुसासन पठ्टपु्सकों का भ्यास्कारिय कक्सा में माइक और अपकरनों की वबस्ता तो इसमें आपका जैसे बातचीत करते हैं, सहज बातावर्ण होना जुरूरी है मैंने इस पर टिक कर दिया है, यह अपने आपी टिक हो गया है तो इस पर टिक कर दिया, उस पर टिक करने के बाद आईरो का निसान आपके सामने है उस पर आप क्लिक करेंगे, तो आगे बढ़ जाएंगे तो यह आपका सही हो जाएगा अब आपको नेक्स के उप्शन पर क्लिक करना है नेक्स के उप्शन पर हमने क्लिक किया, तो हमारे सामने दूसरा प्रशन आ गया कहानी से जुड़े चितर दिखाकर उस पर बातचीत करना उप्युक्त रहेगा कहानी से जुड़े चितर दिखाकर आप बातचीत करेंगे देखे इसमें आपको चार उप्षन दे गए है प्री प्राइमरी इस्तर पर उच्छ प्राथमिक इस्तर पर मध्मिक इस्तर पर तो कहानी से चित्र जब जुड़े होते हैं उन पर बाचीत करते हैं तो प्री प्राइमरी में तो करते ही हैं प्राइमरी स्थर पर भी करते हैं उसके साथ साथ उच्छ प्राथमिक प्राइमरी स्थर पर भी करते हैं के खे गे हमारा सही है लेकिन ये प्रसंद थोड़ा गलत दिया गया है तो इसमें अगर आप के खे गे पर क्लिक करेंगे देखे इसमें चार वी कल्ब दिये गए है कि आंसर सीट बनाने में गड़बड हो गई हो तो इसमें जो सही आंसर दिया गया है वो क्ये खे वे घे दिया गया है हाला कि ये गलत है लेकिन हमें नमबर पूरे लाने हैं तो इसमें हम इस पर क्लिक करेंगे वैसे इसका सही उत्तर क्ये खे गय है तो इसमें हम क्ये खे गय इस सामने है लक्षमी अपनी कक्षा तीन में कई चित्रों की साहिता से कहानी आगे बढ़ा रही है वह बच्चों में विक्षित कर रही है तारकिक्ता चित्र दिखा रही है और कहानी को आगे बढ़ा रही है तारकिक्ता ग्यान कल्पना सीलता और चिंता करने की चमता देगे इस का सही उंसर है, हाला कि चिंता लिखा गया यह मिस्प्रिंट हो गया है, चिंतिन हो न चाहिए यह, चिंतन पर हम किलिक करेंगे और एरोस को िरिशान से आगे बढ़ेंगे, तो यह हमारा सही हो जाएगा, देगे वैसे चिंता करने के चुम्थता तो नहीं होती, लेकिन यह सही हो गया उसके बाद next के option पे क्लिक करेंगे तो देखे आपके सामने अगला प्रशन है भासा सिक्षन के उद्देश्चे है सुनना बोलना पढ़ना लिखना वे विकास बिल्कुल सही है तरक, चिंतन, कल्पना और अनुमाल लगाने के कोसल का विकास यह भी सही है ए और बी दोनों तो दोनों ही हो जाएंगे हमारे उप्रोक्त में से कोई नहीं तो इसमें ए और बी दोनों ही हमारा सही होगा इसमें क्लिक करेंगे एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे तो यह हमारा सही हो जाएगा उसके बाद नेक्स्ट के उप्शन पे जाएंगे अगला प्रशन है परिवेश यह संसाधनों द्वारा बुन्यादी इस तरपर भासा के किन आधारभूत भासाई दक्स्ता के विकास से समुचित अवसर प्राप्त होते है स्रवन बोलना पढ़ना लिखना आई थिंक यह प्रशन पहले भी आया है जैसे हमने प्रशन उतरे की वीडियो बनाई थे प्रशन आया था उसमें स्रवन बोलना पहला और दोसरा सही था तो इसमें भी हम पहले दोसरे पर किलिक करेंगे क्योंकि बुन्यादी इस तरपर इनी की ज़्याद ज़रत पढ़ती है तो फर्स्ट एंड सेकिंड थार्ड ओप्शन है इसमें हम किलिक करते हैं एरो के निसान से आगे बढ़ते हैं यह हमारा सही हो गया अब नेक्स्ट के उप्शन पर जाएंगे एक अच्छे सिक्षन अधीगम की विशेष्ता है क्या विशेष्ता है सरल सहज सुलब तरीके से प्राप्त की जा सके सभी बच्चे छू सके उसके साथ किरियाएं कर सके बच्चे स्वाम भी उसका निर्मान कर सके उप्रोक सभी सभी उप्शन सही है तो इसमें हम उप्रोक सभी पर किलिक करेंगे उप्रोक सभी पर हमने किलिक किया एरो के निसान से आगे बढ़े तो ये भी हमारा सही हो गया उसके बाद next के option पे क्लिक करेंगे अगला प्रशन है भासा की सिक्षक को किस प्रकार का ग्रहकारी है अपने विध्यार्तियों को देना चाहिए किस तरह का देना चाहिए भासा की सिक्षक को जिसमें परिवार की सदस्यों से वार्टा कर समश्या समाधान खोजे आगर सेक्चित्र बनाने हैं तू प्रेडित हो सके शुरूती लेख वे नकल कर सके इन में से कोई ने देगे भासा की सेक्षक को ध्यान देना चाहिए कि बच्चे वारता जादे से जादे करें समश्या का समाधान भी खोजे तो पहला ही option मुझे सही लग रहा है जिसमें परिवार की सदस्यों से वारता करके समाधान खोजे इसमें हम क्लिक करते हैं एरो के निसान से आगे बढ़ते हैं ये भी हमारा सही हो गया उसके बाद next के option पर जाएंगे अगला प्रशन है भासा विकास है तू बुनियादी स्थर पर बोलने के कोसल के विकास है तू निमलिविसमें से क्या आवश्चक नहीं है देख इसमें क्या आवश्चक नहीं है पूचा है तो बच्चों से भासा विकास कर रहे है बुनियादी स्थर पर बोलने के कोसल का विकास कर रहे है तो बच्चों से प्रशन पूचना ये तो बिल्कुल सही है चितर कथाबे बादचीत ये भी सही है चितर पार्ट पर चर्चा ये भी सही है चितर बनाने को कहना ये आपका बोलने के कोशल से इसका कोई मतलब नहीं है तो चितर बनाने को कहने पर हम क्लिक करेंगे और एरोगनिसान से आगे बढ़ेंगे तो ये भी हमारा सही हो जाएगा next option पे click करते हैं अगला question है हमारा अक्सरों और सब्दों के साथ अनुभव से जुड़ने से क्या परिनाम होता है बच्चे पुष्ट के पढ़ना परारम करते हैं बिल्कुल सही है बच्चे चितर बनाना परारम करते हैं लेखन परक्रिया आरम होती है या ये कहिए कि भासा सीखने की परक्रिया आरप होती है तो मुझे तो last जाएज लगड़ा है अनुभव के जुड़ने से पढ़ना वहां ये ही है भासा सीखने की परक्रिया आरप होती है मैं अस्पे हम क्लिक करेंगे और air consistency सीखने से आगे बढ़ेंगे बच्चों की वर्तवान, विकास, सिक्षन 35, स्कूल, सुधार से जुड़े सामगरी की खोज वैयता उससे को प्योग, ये भी सही है, पटित सामगरी के बारे में नोट करते हुए परमुक बातों के बारे में सात्यों से चर्चा करना, सिक्षन में सामिल करना, ये भी सही है, स निपुन भारत के संदर सीखा के उप्योग से कक्षा तीन के बच्चे कौन से कोशल सीखेंगे अच्छा निपुन भारत में कक्षा तीन के बच्चे कौन से कोशल सीखेंगे सिर्फ कक्षा तीन के दो और तीन के मुख्या कोशल या कक्षा एक और दो के मुख्या कोशल तो त प्रशन है के Kार्य पत्रक हमें कहा मीलेंगे करे पत्रक हमेंने हैं औरakah में जया से और स्था अजह से मिल जाएंगे इस पे हम क्लिक करते हैं एरो के निसान से आगे अगे बढ़ते हैं ये भी हमारा सही हो गया इसमें काफी प्रसिण दिये गए हैं 12 प्रसिant तो हो चुके हैं देखते हैं कितने प्रसिण उर रह गए हैं स्वह विकास के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए अपने कारिया में सुधार से संबंदित पार्ट सामगरी की पहचान उसका उपयोग बिल्कुल करना चाहिए बच्चों के विकास वर्त्मान सिक्षन पदती स्कूल सुधार से जुड़ी सामगरी की खोज यहतावश उपयोग यह भी करना चाहिए पटित सामगरी के बारे में नोट करते वे परमुक बातों के बारे में सातियों से चर्चा करना और शिक्षन में सामिल करना यह भी करना चाहिए और उप्रोक सभी तो इसमें तो सभी आ जाएगा सबी पर मैं क्लिक करता हूँ arrow की रिसान से आगे बढ़ते हैं तो ये भी हमारा सही हो जाएगा अब भी next पर करते हैं देखते कितने प्रशन है total इसमें 13 प्रशन दिये गए है हमने total 13 कर दिये है skip हमने एक मिन किया अब हमी score चेक करते है submit के option पर क्लिक करेंगे तो हमारा score congratulations आ गया है इसे हम cross से क्रिक करते हैं इसमें देखते है हमारा score 13 out of 13 आ गया तो साथियों इस तरह से मैंने 16 की वीडियो बना दी 17 की बना दी 16 का link आप इस वीडियो के description box में मिल जाएगा उससे आप 16 को कर लिजे और इस वीडियो के मिदद से 17 को कर लिजे आज की वीडियो में इतना ही आपको यह वीडियो कैसी लगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like करें, share करें, वीडियो पे comments करें और अगर आप मेरे channel पे नए हैं पहली बार मेरे channel को देख रहे हैं तो channel को subscribe कर लिए और bell का इकन को press कर दें जिससे कि आपको next वीडियो का notification मिल सके धन्यवाद